Hey guys, welcome and welcome back to your YouTube channel Jeevan Sakshi dot in. तो कैसे हैं आप सभी? I hope you are all doing great. अगर आप शादी करना चाहते हैं और रिश्ते की तलाश में हैं और आपको आपके अकॉर्डिंग एक अच्छा जीवन साथी नहीं मिल पा रहा है शादी के लिए और आप काफ़ी समय से तलाश कर रहे हैं और आपको आपकी तलाश अभी तक ख़त्म नहीं हुई है और आप काफ़ी परेशान हैं इस बात को लेकर, तो बिल्कुल आप सही जगह पर आए हैं। हमारा YouTube channel Jeevan Sakshi dot in ऐसी लड़कियों के बायोडाटा पब्लिश कराता है जिन लड़कियों के आर्थिक स्थिति ख़राब होने के कारण रिश्ता नहीं हो पाता है या जिनकी शादी होकर टूट जाती है, तो ऐसे रिश्ते हमारे YouTube channel Jeevan Sakshi dot in पर पब्लिश किए जाते हैं। अगर आप Jeevan Sakshi dot in पर नए हैं तो आप चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आपको एक अच्छा जीवन साथी हमारे संस्था द्वारा मिल सके। तो जो आप स्क्रीन पर फ़ोटो देख रहे हैं, आज हमें इन्होंने अपना बायोडाटा भेजा है। इनका नाम पार्वती वर्मा है। तो आप पार्वती जी के बायोडाटा को अंत तक देखें ताकि आप पार्वती जी के बारे में सारी जानकारी प्राप्त कर सकें और ये भी डिसाइड कर सकें कि पार्वती वर्मा का प्रोफाइल आपके अकॉर्डिंग है या नहीं है। तो आप वीडियो को अंत तक देखें। पार्वती जी की एज तैंतीस साल है। इनकी हाइट पाँच फुट चार इंच है। education में इन्होंने तीसरी तक पढ़ाई की है और पार्वती जी डिवोर्सी हैं, इनका तलाक हो गया है। पार्वती जी उत्तर प्रदेश सुल्तानपुर की रहने वाली हैं। पार्वती जी के पति मजदूरी का काम करते थे। इनका कहना था कि इनके बच्चे वगैरह नहीं होते हैं। शादी को पाँच छः साल हो गए हैं इनके और इनके बच्चे वगैरह नहीं होते हैं, तो इनके पति इनके साथ मारपीट वगैरह करते थे और वो उनके पति दारू वगैरह भी पीते थे, ड्रिंक करते थे, तो उनके साथ मारपीट वगैरह करते थे। तो इस कारण से इन्होंने तलाक वगैरह ले लिया है उनसे, क्योंकि ये भी काफ़ी परेशान हो गई थी अपने पति पति को लेकर, क्योंकि वो एक दो दिन का काम हो तो चल भी जाता है, पर इनके पति रोज़ाना ही रोज़ का ही काम था इनके हस्बैंड का कि इनके साथ मारपीट करना और गलत व्यवहार करना। तो इस बात को लेकर ये ये काफ़ी परेशान थी। तो उनके भैया वगैरह ने इनका तलाक वगैरह करवा दिया है। इनके बच्चे वगैरह नहीं होते हैं इस कारण से भी, और इनके घर में दुख का माहौल था। इनका कहना था कि बड़ी मुश्किल से तो इनकी शादी वगैरह हुई थी पर शादी के बाद भी इनके साथ इतना बुरा हुआ, इन्होंने कभी सोचा भी नहीं था कि जीवन में इनके साथ भी इतना बुरा होगा। इनके पिताजी वगैरह तो बचपन में ही एक्सपायर कर गए थे। जैसे तैसे इनके बड़े भाई ने इनकी शादी वगैरह की, तो शादी के बाद इनको काफ़ी दुख झेलना पड़ा। इनका कहना था कि इनके पति भले ही इनको कैसे भी रखते, इनको इससे बात, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस पति ऐसा होता जो हमेशा इनका साथ देता और मारपीट वगैरह ना करता इनके साथ, तो भी ये उनके साथ रह लेती। और इनके बच्चे वगैरह नहीं होते हैं तो लोग आगे इनको ताने देते हैं इस बात को लेकर, तो ये काफ़ी परेशान है। और इनके भाई भी मज़दूरी का काम करते हैं, उनके इतने, उनके पास भी इतना पैसा वगैरह नहीं है कि ये इलाज वगैरह करवा सकें इनके पति का। और पार्वती जी के भाई भी मज़दूरी का काम करते हैं, जैसे तैसे अपना गुजारा कर रहे हैं। और पार्वती जी को लेकर भी वो काफ़ी परेशान रहते हैं। तो उन्होंने ही हमें इनका दूस बायोडाटा भेजा इनकी दूसरी शादी के लिए, ताकि पार्वती जी जो भी अभी परेशानियों का सामना कर रही हैं वो ख़त्म हो जाएं और एक अच्छा जीवन साथी मिले उनको, जो हमेशा इनका साथ दे और मारपीट ना करे इनके साथ, ऐसा उनका कहना था। तो मैं आपको लड़के का रिक्वायरमेंट बता देती हूँ कि इनको कैसा रिश्ता चलेगा शादी के लिए। इनका कहना था कि लड़का कैसा भी हो इससे उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता, बस लड़का दिल का साफ़ हो, जो पार्वती जी का साथ दे, भले ही कैसी परिस्थितियाँ हो जीवन में, इनका साथ ना छोड़े और इनके साथ मारपीट ना करे। और लड़के की इनकम को लेकर इनका कहना था कि लड़का महीने में बस इतना कमा लेता हो जिससे ये दो वक्त का खाना खा सकें बिना किसी परेशानी के, और ज़्यादा अपेक्षा नहीं है लड़के की इनकम को लेकर। इनका कहना था कि अगर आप के बच्चे वगैरह हैं तो ये आपके बच्चों को स्वीकार कर लेंगी, ऐसे रिश्ते की तलाश है इनको, और आपके बच्चों को एक माँ के समान प्यार देंगी। आपका तलाक वगैरह हो गया है या पत्नी शांत हो गई है और आपके बच्चे वगैरह हैं तो भी ये स्वीकार कर लेंगे, इनको कोई परेशानी नहीं है। और इनको ऑल इंडिया में से कहीं के भी रिश्ते चल जाएंगे, हिंदू, जैन और सिख धर्म में से इनको किसी भी धर्म के रिश्ते चल जाएंगे। और इनका कहना था कि इनको इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि लड़का दिखने में कैसा है, बस लड़का ईमानदार रहे अपने रिश्ते के प्रति और अपनी पत्नी को सम्मान दे, और कोई ज़्यादा अपेक्षाएं नहीं है लड़के की लेकर। तो अगर आपको पार्वती जी का बायोडाटा पसंद आया हो और आप इनसे रिश्ता करने में इंटरेस्टेड हैं और आप इनको स्वीकार कर सकते हैं इनकी बात को, जो भी इन्होंने बताया अपने बारे में हमें, अगर आप को कोई परेशानी नहीं है इस, बा, इस बात को लेकर तो आप इनसे ज़रूर संपर्क करें। इनको काफ़ी ज़रूरत है रिश्ते की। तो जो आप स्क्रीन पर नंबर देख रहे हैं इस पर आप मिस कॉल कर सकते हैं ताकि हम आपका बायोडाटा इनकी फैमिली तक पहुंचा सकें और ये आपसे बातचीत करके आगे की बात बढ़ाएं रिश्ते के लिए। अगर आपको पार्वती जी का प्रोफाइल पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें, साथ ही आप हमारे YouTube channel Jeevan Sakshi dot in को भी सब्सक्राइब करें ताकि नए रिश्तों की अपडेट आपको जल्द से जल्द मिल सके। तो मिलते हैं एक नए रिश्ते के साथ। Thanks For watching.